हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Indo Pathshala में। आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं लास्ट ट्वेल्व मंथ्स के जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं उन सभी को। टॉप एमसीक्यू मैं आपको स्टार्टिंग में करा दूंगा लगभग बीस, उसके बाद जो है हम लाइन बाय लाइन सभी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को कवर करेंगे। और हाँ, आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। हमारी जो टीम है वो पूरी कोशिश करेगी कि आपको इस टॉपिक पर वीडियो जो है जल्द से जल्द आप प्रोवाइड करा दे। तो लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। एंड हाँ देखो, मैंने साथ साथ में ना जो पर्सन है उनकी जो है फोटो भी लगाई है ताकि जो है थोड़ा सा आपको पहचानने में आसानी हो। और प्रश्न आपको जो है हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में मिलेगा, बिल्कुल न्यू लिस्ट है ये, अपडेटेड लिस्ट है। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैं आपको कराता हूँ जो नए तेरह राज्यों में गवर्नर नियुक्त किए गए हैं उनको। सबसे पहले गुलाब चंद कटारिया असम के नए गवर्नर बने हैं। सीपी राधाकृष्णन झारखंड के नए गवर्नर बने। अब्दुल नजीर आंध्र प्रदेश, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य सिक्किम, शिव प्रताप शुक्ला जो है हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं। के टी परनाइक अरुणाचल प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं। राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर बिहार के नए गवर्नर बने हैं। बी डी मिश्रा जो हैं यह जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया इन्हें लद्दाख का, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। विश्वभूषण हरिचंदन छत्तीसगढ़ के नए गवर्नर बने। रमेश बैस जो है महाराष्ट्र के नए गवर्नर बने हैं। अनुसुईया उइके मणिपुर, ला गणेशन नागालैंड, फागू चौहान मेघालय। ये जो है आपको रिवाइज कर लेना है एक बार। इसके बाद देखते हैं कुछ जो हमारे अदर कंट्रीज़ हैं उनको हम देख लेते हैं एक बार कि उनके जो अभी करंट में पीएम कौन है या फिर प्रेसिडेंट कौन है जो काफ़ी ज़्यादा खबर में बने रहते हैं, एक बार देख लेते हैं, ठीक है। Rishi Sunak new prime minister बने हैं यूनाइटेड किंगडम के। लूला दा सिल्वा ये जो है न्यू प्रेसिडेंट बने हैं ब्राज़ील के। जॉर्जिया मेलोनी जो है अभी दो दिन के दौरे पर भी आई हैं भारत, ये न्यू पीएम है इटली की एंड फर्स्ट वीमेन है जो कि प्राइम मिनिस्टर बनी है इटली की। बेंजामिन नेतन्याहू ये जो है न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं इजराइल के सिक्स्थ टाइम। पुष्प कुमार कमल दहल जो है या फिर प्रचंड बोल सकते हो इन्हें, यह जो है न्यू पीएम बने हैं नेपाल के। रानिल विक्रम सिंघे यह श्रीलंका के न्यू प्रेसिडेंट हैं। दिनेश गुनावर्धना जो है यह श्रीलंका के न्यू प्राइम मिनिस्टर हैं। प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर दोनों देख लेना है, अलग अलग हैं। फूमियो किशिदा जापान के न्यू पीएम हैं। अब्दुल लतीफ़ राशिद जो है यह न्यू प्रेसिडेंट है इराक के। एक और अभी जो हाल ही में अपॉइंट हुए हैं क्रिस हिपकिंस, यह न्यू पीएम बने हैं कहाँ के? न्यूजीलैंड के, याद रखिएगा। जो जैसिंडा अर्डर्न है उन्होंने अपना रेजिग्नेशन दिया है, उन्हीं का स्थान उन्होंने लिया है क्रिस हिपकिंस ने। एक प्रेसिडेंट आपको जरूर याद रखना है इजिप्ट के, अब्देल फतेह अल सिसी। यह क्यों याद रखना है आपको? क्योंकि इस बार जो हमारा जो रिपब्लिक डे था दो हज़ार तेईस वाला, उस वहाँ पर जो है ये चीफ गेस्ट बनकर आए थे, तो याद रखिएगा।
फिर आगे देखिए प्रश्न आ गए। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट आपसे पूछा जा रहा है कि न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं वर्ल्ड बैंक के। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अजय बांगा, याद रखिएगा, ऑप्शन ए सही है। इसके बाद मैं बात करूं तो इन्होंने रिप्लेस्ड किसे किया है, डेविड मलपास को। वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी 1944 में, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। एंड एमडी एंड सीएफओ है कनेक्ट में अंशुला कांत। चीफ इकोनॉमिस्ट बने थे अभी हाल ही में कुछ समय पहले इंद्रमित गिल, याद रखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि नीति आयोग का नया जो सीईओ है वह कौन बने हैं, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो नीति आयोग के नए सीईओ बन गए हैं B V R Subrahmanyam, option D सही हो जाएगा, याद रखिएगा। अच्छा, इन्होंने स्थान किसका लिया है, तो इन्होंने परमेश्वरन अय्यर का स्थान लिया है। एंड परमेश्वरन अय्यर जो है इन्हें एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाकर भेजा गया है वर्ल्ड बैंक में, कितने साल के लिए, दो साल के लिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, यूट्यूब का नया सीईओ किसे बनाया गया है या फिर किसे नियुक्त किया गया है, तो यूट्यूब के नए सीईओ बन गए हैं नील मोहन, याद रखिए, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा यहाँ पर। एंड बात करें हम तो देखो नील मोहन जो है इंडियन ओरिजिन के हैं, तो इसलिए जो है इनका नाम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि नए सीईओ बन गए हैं यूट्यूब के। इन्होंने रिप्लेस किया है सुसान वोजस्की को, याद रखिए। अच्छा, यूट्यूब की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, यूएसए के कैलिफोर्निया में। यूट्यूब को लॉन्च किया गया था 2005 में, कब, 14 फरवरी को। एंड किस किस ने मिलकर यूट्यूब को लॉन्च किया था, Steve Chen, Chad Hurley and Jawed Karim. अच्छा, यूट्यूब का ऑनर कौन है, गूगल है, ठीक है। गूगल के सीईओ कौन है, सुंदर पिचई। यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट जो सीईओ हैं जो को आपको याद रखना है। यूट्यूब के नए सीईओ नील मोहन, मेटा के हैं मार्क जुकरबर्ग, माइक्रोसॉफ्ट के हैं सत्या नडेला, गूगल के हैं सुंदर पिचई, ट्विटर के हैं एलोन मस्क, एप्पल के हैं टिम कुक, अमेजन के हैं एंडी जेसी, अडोब के हैं शांतनु ना-, नारायण, फ्लिपकार्ट के हैं कल्याण कृष्णमूर्ति, आईसीसी के हैं जियोफ एलार्डिस जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं, एंड बीसीसीआई जो है इसके जो सीईओ हैं वो हैं हेमांग अमीन। सभी इंपॉर्टेंट है, आपको याद कर लेना है। अब आगे देखिए प्रश्न हमारा, हाल ही में रेलवे बोर्ड का न्यू चेयरमैन एंड सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है, तो इनका नाम है अनिल कुमार लाहोटी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। एंड यहीं पे हम बात करें तो इन्होंने रिप्लेस किया है वीके त्रिपाठी को। वीके त्रिपाठी का जो है कार्यकाल समाप्त हो गया था दिसंबर 31 को। इन्होंने अपना कार्यभार कब संभाला है अनिल कुमार लाहोटी ने, जनवरी 1 2023 से, ये पता होना चाहिए, कभी कभी पूछ लिया जाता है डेट देकर। फिर है कि हाल ही में नए जो है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बने हैं, एंड यह जो है एक्टिंग सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर है, याद रख सकते हैं। तो इनका नाम है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। अच्छा, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो है इन्हें अपॉइंट किया गया acting central vigilance commissioner. He appointments comes after, इन्होंने किसका स्थान लिया है, सुरेश एन पटेल का स्थान इन्होंने लिया है।
अगला प्रश्न देखते हैं, Who has been appointed as the new election commissioner recently. देखिए यहाँ पे आपसे जो है इलेक्शन कमिश्नर पूछा जा रहा है, चीफ नहीं लगा हुआ है आगे, सिर्फ इलेक्शन कमिश्नर। तो इनका नाम है अरुण गोयल, याद रखिएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अच्छा बात करें यहाँ पर तो देखो दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं हमारे इलेक्शन कमीशन में, एक है अनूप चंद्र पांडे, दूसरे बन गए हैं अरुण गोयल। अच्छा अभी करेंट में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? वो है राजीव कुमार, जो कि 25वें नंबर के हैं, इनका नंबर जरूर याद रखना है। एंड अजय भादु जो हैं यह डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर हैं, ये भी आप याद रख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, नाबार्ड का नया चेयरमैन कौन बने हैं? तो इनका नाम है Shaji KV, option A right हो जाएगा हमारा यहाँ पर। एंड बात करें नाबार्ड की, तो नाबार्ड का पूरा नाम क्या होता है? National Bank for Agriculture and Rural Development. इसे फॉर्म किया गया था 1982 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में। ये जो है एक रेगुलेटरी बॉडी है, किसके अंतर्गत काम करता है ये? फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत। फाइनेंस मिनिस्टर कौन है करंट में? हमारे निर्मला सीतारमन। अगला प्रश्न है, Who has been appointed as the new president of Congress. Congress का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो यह बन गए हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। एंड बात करें तो इनके अपोनेंट में खड़े थे तिरुवनंतपुरम के जो एमपी हैं शशि थरूर, तो उसको जो है मतलब शशि थरूर को इन्होंने हरा दिया, वोटिंग में ज़्यादा वोट्स मल्लिकार्जुन खड़गे को मिले एंड उसके अकॉर्डिंग जो है यह न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं कांग्रेस के, याद रखिएगा। अच्छा इससे पहले कहाँ पर थे? तो फॉर्मर लीडर ऑफ ऑपोजिशन थे, मतलब ऑपोजिशन ऑफ लीडर थे ये कहाँ पे? राज्यसभा में, याद रख सकते हैं, जो कि पद अभी ये खाली है, वहाँ पे नई अपॉइंटमेंट होगी कुछ समय बाद। तो एंड ये है कहाँ से? कर्नाटक से, ये आपको पता होना चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कांग्रेस के फर्स्ट अध्यक्ष का नाम लिख के बताइए। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो था उसके पहले प्रेसिडेंट कौन थे एंड इंडिपेंडेंस के टाइम पे, मतलब इंडिपेंडेंट के टाइम पे यानी 1947 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ यानी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? इनका नाम है तैयब इकराम, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। एंड बात करें यहाँ पर तो देखो तैयब इकराम जो है मकाऊ से हैं, इन्होंने रिप्लेस किया है भारत के नरिंदर बत्रा को। एंड इंडिया जो मेंस हॉकी टीम है उसके कोच कौन है? ग्राहम रीड। किस देश से बिलोंग करते हैं? ऑस्ट्रेलिया से। हॉकी इंडिया के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है? दिलीप तिर्की, ये भी नए नए अपॉइंट हुए हैं जो कि ओडिशा राज्य से हैं, याद रखिएगा। ये जो है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है जिसके एक प्रेसिडेंट बने हैं तैयब इकराम। यहाँ पे बात हो रही है हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट की, तो वह है दिलीप तिर्की, ओडिशा राज्य से। अच्छा 2023 का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित हुआ? ओडिशा में, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा जीता किसने 2023 का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप? तो जर्मनी ने जीता है।
Who is the present vice president of India? Current में हमारे उपराष्ट्रपति कौन है? इनका नाम है जगदीप धनखड़, याद रखिएगा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बीजेपी पार्टी से हैं ये और ये फोर्टीन्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट बने भारत के। अच्छा, इससे पहले कहाँ पर थे ये? तो ये फॉर्मर गवर्नर थे वेस्ट बंगाल के, अब जो है वाइस प्रेसिडेंट बन गए हैं। इनका जन्म हुआ है राजस्थान के झुंझुनू में। एंड इनके ऑपोजिशन में जो लीडर खड़े थे ना, उनका भी नाम याद रखना है कि वाइस प्रेसिडेंट पद के लिए इनके ऑपोजिशन में कौन खड़े थे, तो ये थी मार्गरेट अल्वा, जो कि कांग्रेस पार्टी की हैं, याद रख सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर है यहाँ पर अगला प्रश्न, इनमें से कौन जो है भारत के पचासवें चीफ जस्टिस हैं? Fiftieth chief justice of India, इनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़, याद रखिए, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड बात करें यहाँ पे देखो नंबर की, तो फोर्टी एट्थ नंबर के हमारे चीफ जस्टिस थे N V Ramana, forty ninth number के थे यू ललित, फिफ्टी एट्थ नंबर के बन गए डी वाई चंद्रचूड़। और पहले कौन थे? First chief justice of India Hiralal J Kania, याद रख सकते हो। और जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं या फिर जो सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं, उनको अपॉइंट कौन करते हैं? हमारे देश के राष्ट्रपति। एंड ये बात जो है हमारे संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? तो आर्टिकल 124 के क्लॉज 2 में ये बात कही गई है। टेन्योर कितना होता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का या फिर सुप्रीम कोर्ट के जज का? 65 ईयर्स। हाई कोर्ट के जज का कितना होता है? 62, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद देखिए, who has been appointed as the sixteenth attorney general of India? Bharat का सोलहवां महान्यायवादी जो है किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है आर वेंकट रमनी, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। इन्होंने रिप्लेस्ड किया है के के वेणुगोपाल को। अच्छा, ये जो अटॉर्नी जनरल होते हैं इनको अपॉइंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट करते हैं। अंडर किस आर्टिकल? अंडर जो है आर्टिकल 76 क्लॉज 1 पता होना चाहिए। अच्छा, करेंट में सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कौन है जो कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के अंडर में काम करते हैं? ये है तुषार मेहता, पता होना चाहिए। एंड सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर तो मैंने आपको पीछे कराया ही, प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो कि एक्टिंग सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर इन्हें बनाया गया है। इसके बाद है देश के दूसरे CDS, who has become the second CDS of India. पहले तो आप सबको पता होगा विपिन रावत सर थे, दूसरे बन गए अनिल चौहान, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड बिपिन रावत सर के बारे में आप सबको पता है, इनका जो है चॉपर जो है क्रैश हो गया था तमिलनाडु में। अच्छा, वो चॉपर जो था उसका नाम क्या था? M I seventeen V five, जिसे हमने कहाँ से लिया था? रसिया से। विवेक राम चौधरी जो है एयरफोर्स के चीफ हैं, ये आपको पता होना चाहिए। आगे हम सबको कवर करेंगे। आगे देखिए, who has become the fifteenth president of India, पंद्रहवें राष्ट्रपति कौन बने हमारे देश के? ये हैं द्रौपदी मुर्मू, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एंड द्रौपदी मुर्मू की बात करें तो यह फर्स्ट ट्राइबल जो है यह प्रेसिडेंट बनी है इंडिया की, first tribal and second women president है इंडिया की, याद रखिएगा।
फर्स्ट प्रेसिडेंट जो है जिनका जन्म हुआ इंडिपेंडेंस के बाद 1958 में इनका जन्म हुआ था, तो ये फर्स्ट ऐसी प्रेसिडेंट बन गए हैं जिनका जन्म जो है हमारे देश के आज़ादी के बाद हुआ था। 1947 में हम आज़ाद हुए थे, इनका जन्म हुआ है 1958 में। अच्छा, प्रेसिडेंट बनने से पहले ये जो है नाइन्थ नौवें नंबर की गवर्नर रह चुकी हैं झारखंड की, याद रखिएगा। बीजेपी पार्टी से हैं, इनका जन्म हुआ है ओडिशा के मयूरभंज में। अच्छा, ऑपोजिशन लीडर याद रखिएगा, ऑपोजिशन में कौन से कैंडिडेट खड़े थे प्रेसिडेंट के पद के लिए, तो ये हैं यशवंत सिन्हा, आपको पता होना चाहिए। इसके बाद है कि जो नए प्रेसिडेंट कौन बने बीसीसीआई के, तो बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं रोजर बिन्नी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। किसके जगह पे बने हैं? सौरभ गांगुली थे ना पहले, अब बन गए रोजर बिन्नी, ऑप्शन सी सही है। बाकी बीसीसीआई के सेक्रेटरी की बात करूँ तो वह है जय शाह। जो मेंस क्रिकेट टीम है उसके कोच है राहुल द्रविड़। आईपीएल के भी नए चेयरमैन बने हैं, इनका नाम है अरुण धूमल, याद रखिएगा। बीसीसीआई का स्थापना हुआ था 1928 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में। आगे देखिए, अगला प्रश्न है कि who has been appointed as the new vice chairman of NITI Aayog. पीछे हमने सीईओ किया ना, अब न्यू वाइस चेयरमैन पूछा जा रहा है, तो ये बने हैं सुमन बेरी, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं नए सीईओ बने हैं B V R Subrahmanyam. Chairman होते हैं नीति आयोग के हमारे देश के प्रधानमंत्री, वो हैं करेंट में नरेंद्र मोदी जी। नीति आयोग का फॉर्मेशन कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 में। किसकी जगह पे? योजना आयोग की जगह पे। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नीति का यहाँ पे फुल फॉर्म लिखा हुआ है, आप एक बार पढ़ सकते हो। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड बैंक का नया चीफ इकोनॉमिस्ट किसे नियुक्त किया गया है? ये मैंने आपको पीछे बताया भी था, जहाँ पर मैंने अजय बंगा की बात की थी जो नए प्रेसिडेंट बने वर्ल्ड बैंक के, तो इनका नाम है इंदरमित गिल, याद रखिएगा। अच्छा, यहाँ पे जो नाम है ना, गीता गोपीनाथ, शक्तिकांत दास, ये सभी इंपॉर्टेंट नाम है, वो एक बार देख लेते हैं। तो पियरे ओलिवियर गॉरिंचस जो है यह नए आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं, यह फ्रांस से बिलोंग करते हैं। गीता गोपीनाथ जो है यह फर्स्ट डिप्यूटी एमडी बनी है आईएमएफ की। एंड बात करें शक्तिकांत दास की तो इनके बारे में सबको पता होगा, ये 25वें नंबर के हमारे करंट में आरबीआई गवर्नर हैं, याद रखिएगा। अंशुला कांत जो है एमडी एंड सीएफओ है वर्ल्ड बैंक की, अजय बंगा नए हेड बने वर्ल्ड बैंक के, ये हमने देख लिया है पीछे ही, ठीक है। आगे देखिए, संयुक्त राष्ट्र में भारत का अगला स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अगला मतलब एक करेंट में है, ये प्रश्न मैंने पिछले पीपीटी में बनाया था इसलिए जो है अगला लिखा हुआ है, मतलब करेंट में ये हमारे जो है परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, कहाँ पर? यूनाइटेड नेशन में। क्या नाम है इनका? रुचिरा कंबोज, ऑप्शन भी सही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन्होंने रिप्लेस्ड किया है टी एस त्रिमूर्ति को। एंड इससे पहले जो है ये फॉर्मर एम्बेसडर रह चुकी है भारत की, कहाँ पर? भूटान में। अच्छा, ये फर्स्ट फीमेल है जो कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनी है इंडिया की यूनाइटेड नेशंस में, याद रखिएगा, फर्स्ट फीमेल रुचिरा कंबोज, जरूर याद रखना है। निधि छिब्बर आपको यहाँ पे दिख रही है ना नाम, ये सीबीएसई की हेड है करंट में।
आगे देखिए, सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? Who has become the first women chairperson of SEBI? इनका नाम है माधवी पुरी बुच। माधवी पुरी बुच जो है फर्स्ट वीमेन चेयरपर्सन बन गई है सेबी की। ऑप्शन भी सही हो जाएगा। एंड ये फर्स्ट वीमेन तो है ही, साथ साथ में फर्स्ट नॉन आईएएस हैं जो इसको जो है सेबी को हेड करेंगी, यानी सेबी को लीड करेंगी। इन्होंने रिप्लेस किया है किसे? अजय त्यागी को। यहाँ पे आपको नाम दिख रहा होगा एक शांति श्री धुलीपुडी पंडित, ये जो है करंट में वाइस चांसलर हैं जेएनयू की एंड ये फर्स्ट वीमेन वाइस चांसलर बनी है जेएनयू की। लवलीना बोरगोहेन क्या खेलती हैं? बॉक्सिंग, पता होना चाहिए ना। आगे देखो, ये तो हमने देख लिया। Twenty fifth chief election commissioner कौन है हमारे देश के? राजीव कुमार, ये हम पीछे देख चुके हैं। बाकी यहाँ पे देखो इलेक्शन कमीशन के बारे में लिखा हुआ है, फॉर्मेशन कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? National voters day. अच्छा, इलेक्शन कमिश्नर के बारे, कमीशन के बारे में किस आर्टिकल में बात कही गई है? आर्टिकल 324। टर्म जो होता है 6 ईयर्स या फिर अपना जो है एज कंप्लीट कर ले 65 का वो टर्म है इनका। अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के बारे द्वारा, सॉरी कुछ कुछ जगह पे मैं अटक जा रहा हूँ उसके लिए सॉरी। अनूप चंद्र जो है इलेक्शन कमिश्नर है एंड दूसरे बने हैं एक Arun Goyal. First chief election commissioner कौन थे ये पूछा आता है एग्जाम में, सुकुमार सेन, जरूर याद रखिएगा। इसके बाद है नए जो है चेयरमैन कौन बने हैं डीआरडीओ के, इनका नाम है समीर वी कामत, ऑप्शन भी सही हो जाएगा। एंड बात करें तो इन्होंने रिप्लेस किया है जी सतीश रेड्डी को। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसे फॉर्म किया गया था 1958 में, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में एंड यह डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करती है। डिफेंस मिनिस्टर कौन है? राजनाथ सिंह। अब देखो नई अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं, तो करा दिया मैंने आपको एमसीक्यू ना। अब हम जो है लाइन बाय लाइन सभी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को देखेंगे। एयर मार्शल अमनप्रीत सिंह जो है न्यू वाइस चीफ बने हैं एयरफोर्स के। एम वी सुचिंद्र कुमार जो है यह न्यू वाइस चीफ बने हैं आर्मी स्टाफ के। पंकज कुमार सिंह को जो है हाल ही में डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर नियुक्त किया गया है। और हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? वह है अजीत डोभाल। राजीव रघुवंशी जो है ना यह न्यू ड्रग कंट्रोलर जनरल बने हैं इंडिया के, याद रखिएगा। अच्छा, कुछ चीफ जस्टिस बदले गए हैं हाई कोर्ट्स के, वो देखिए। तो सोनिया गोकानी है यहाँ पर, यह चीफ जस्टिस बनी है गुजरात हाई कोर्ट की, 9 दिन के लिए बनी है, लेकिन उन्होंने एक अपना कीर्तिमान हासिल कर लिया है। यह फर्स्ट वीमेन चीफ जस्टिस बन चुकी हैं गुजरात हाई कोर्ट की, याद रखिएगा, सोनिया गोकानी। संदीप मेहता जो है यह चीफ जस्टिस बने गुवाहाटी हाई कोर्ट के। फिर है जसवंत सिंह, यह बने chief justice Tripura high court के। एन कोटीश्वर सिंह, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यह चीफ जस्टिस बने हैं किस हाई कोर्ट के? जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख के, जरूर याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट।
फिर देखो यहाँ पे शंबल भाई पटेल या न्यू चेयरमैन बने हैं अमूल के। विक्रम देव दत्त जो है या डायरेक्टर जनरल बने हैं सिविल एविएशन के। सुंदर रमन जो है, सुंदर रमन रामामूर्ति या एमडी एंड सीईओ बने हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के। ये पद जो है इंपॉर्टेंट है। सुरेंद्र चावला जो है न्यू एमडी एंड सीईओ बने हैं पेटीएम पेमेंट बैंक के। Ajay Kumar Srivastava new MD and CEO Indian Overseas Bank के। के सत्यनारायण राजू जो है यह न्यू एमडी एंड सीईओ बने हैं केनरा बैंक के। फिर यहाँ पर देखो एक इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, मैथिली ठाकुर जो है ना यह सिंगर है एक, ठीक है। इन्हें जो है स्टेट आइकन बनाया गया है बिहार का, किसके द्वारा? इलेक्शन कमीशन के द्वारा। तो ये आपको याद रखना है, पूछ लिया जा सकता है। फिर यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स है जो दो, 2022 में हुए हैं। Anil Chauhan second CDS of India यानी देश के दूसरे सीडीएस। डीवाई चंद्रचूड़ पचासवें नंबर के चीफ जस्टिस हैं इंडिया के। यू यू ललित जो है यह उनचासवें नंबर के चीफ जस्टिस हैं इंडिया के। आर वेंकट रमनी जो है सिक्सटीथ नंबर के अटॉर्नी जनरल हैं। Amitabh Kant most important G twenty के न्यू शेरपा बनाया गया इन्हें, अभी करंट में शेरपा यही है जी ट्वेंटी के। ऋतुराज अवस्थी यह न्यू चेयरपर्सन बने हैं लॉ कमीशन के। समीर वी कामत डीआरडीओ के नए अध्यक्ष बने हैं, सबको पता है। एस सोमनाथ जो है इसरो के नए चीफ बने हैं के सिवन के जगह पे। Vinay Mohan Kwatra most important exam में पूछे गए हैं ये। फॉरेन सेक्रेटरी हैं हमारे करंट में, इन्होंने रिप्लेस्ड किया है हर्षवर्धन, हर्षवर्धन श्रृंगला को, याद रख सकते हैं, नए विदेश सचिव हैं ये विनय मोहन क्वात्रा। फिर है विनय कुमार सक्सेना, ये जो है नए लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं दिल्ली के, पता होना चाहिए। सामंत गोयल चीफ है रॉ के। तपन कुमार डेका जो है न्यू डायरेक्टर है इंटेलिजेंस ब्यूरो के। दिनकर गुप्ता जो है यह न्यू डायरेक्टर जनरल है किसके? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी राष्ट्रीय जांच एजेंसी के। प्रदीप कुमार मोहंती को जो है लोकपाल चेयरमैन बनाया गया है, एडिशनल चार्ज दिया गया है इन्हें, पता होना चाहिए। राजेश वर्मा सेक्रेटरी हैं द्रौपदी मुर्मू के। जितने भी अपॉइंटमेंट मैं आपको करा रहा हूँ ना, ये सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रंजन प्रकाश देसाई जो है यह हेड है करंट में प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के। अनंत नागेश्वरन जो है यह करंट में हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर है यानी मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। संजय अरोड़ा जो है इन्हें हाल ही में दिल्ली पुलिस का जो है कमिश्नर बनाया गया है। हिमांशु पाठक जो है आईसीएआर यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के यह जो है डायरेक्टर जनरल हैं। हिमांशु पाठक एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, याद रखिएगा। नल्लाथम्बी कलई सेल्वी, यहाँ पे वीमेन की बात हो रही है, जो भी वीमेन जो है इंपॉर्टेंट पोजीशन पे अभी नियुक्त की गई हैं तो याद रखिए। देखिए नल्लाथम्बी कलई सेल्वी जो है यह न्यू डायरेक्टर जनरल बनी है कहाँ की? Council of scientific and industrial research की, एंड यह फर्स्ट फीमेल है जो इसकी डायरेक्टर जनरल बनी है। श्वेता सिंह जो है पीएमओ के निदेशक के रूप में नियुक्त है अभी। बात करें रुचिरा कंबोज के बारे में हमने देख लिया जो करंट में हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशंस में। निधि छिब्बर सीबीएसई के न्यू हेड हैं। रेणु सिंह जो है यह डायरेक्टर बनी है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की, कहाँ पर है ये? देहरादून में है। Madhabi Puri Buch first women chief बनी है सेबी की। Santishree Dhulipudi Pandit first women vice chief, वो सॉरी सॉरी वाइस चांसलर बनी है जेएनयू की। शांति कुमारी के बारे में आप देख लीजिए, याद रखिएगा, यह फर्स्ट वीमेन है जो कि चीफ सेक्रेटरी बनी है तेलंगाना की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना पड़ेगा। फिर है आशीष कुमार चौहान, यहाँ पर देखो director general, chairman and MD and CEO जो इंपॉर्टेंट है वो देख लीजिए। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के एमडी एंड सीईओ हैं आशीष कुमार चौहान। मनोज सोनी जो है यूपीएससी के चेयरमैन हैं। एसएससी के चेयरमैन है एस किशोर। सत्यनारायण प्रधान जो है यह डायरेक्टर जनरल हैं नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के। एस राजू जो है यह जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल हैं। अतुल करवाल जो है यह एनडीआरएफ के डायरेक्टर जनरल हैं। वी एस पठानिया का नाम जरूर याद रखिएगा, यह इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल हैं और इनका नंबर है यानी चौबीसवें नंबर के डायरेक्टर जनरल हैं ये इंडियन कोस्ट गार्ड के। कौन? वी एस पठानिया। फिर यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट देख लो, उत्पल कुमार सिंह जो है यह संसद टीवी के नए सीईओ बनाए गए हैं, याद रखिएगा। मनोज कुमार जो है Khadi and village industries commission जो केवीआईसी है उसके चेयरमैन हैं। नितिन गुप्ता जो है central board of direct taxes के चेयरमैन हैं। फिर है अरुण कुमार सिंह इंपॉर्टेंट है, ओएनजीसी के चेयरमैन है ये, याद रख सकते हैं। आगे देखिए, आगे यहाँ पर देखो कुछ स्पोर्ट्स से रिलेटेड अपॉइंटमेंट जो है इंपॉर्टेंट वो आपको कराता हूँ। पीटी उषा को जो है फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की। रोजर बिन्नी जो है प्रेसिडेंट किसके बन गए हैं? बीसीसीआई के। अरुण सिंह धूमल जो है चेयरमैन बने हैं आईपीएल के। मेघना अहलावत जो है यह फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बन गई हैं table tennis federation of India की। हेमंत बिस्वा शर्मा जो कि कहाँ के सीएम है? असम के, यह प्रेसिडेंट है बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के। वीवीएस लक्ष्मण हेड है कहाँ के? नेशनल क्रिकेट एकेडमी के। विनीत सरन जो है यह बीसीसीआई के एथिक ऑफिसर बने हैं, याद रख सकते हो, और साथ साथ में लोकपाल भी, ओम्बुड्समैन। यहाँ पर देखो एक्स सुप्रीम कोर्ट के जज हैं ए के सिकरी, इन्हें जो है हाल ही में अपॉइंट किया गया है एडमिनिस्ट्रेटर किसका? शूटिंग वर्ल्ड कप 2023 का। और शूटिंग वर्ल्ड कप 2023 कहाँ पर आयोजित होगा? मध्य प्रदेश के भोपाल में, ये आपको याद रखना है। नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन जो है इसने हाल ही में अपॉइंट किया है इंडियन क्रिकेटर जो कि फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर हैं मोंटी देसाई, उसको जो है हेड कोच बनाया गया है नेपाल क्रिकेट टीम का, याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है इस तरह का प्रश्न।
फिर अजय बांगा आप सबको पता है न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं वर्ल्ड बैंक के। नील मोहन जो है, ओ यहाँ पे देखो मिस्टेक हो गया ना, नील मोहन जो है न्यू सीईओ कहाँ के बने हैं? यूट्यूब के बने, ये मिस्टेक है, इसको मैं पीडीएफ में चेंज कर दूंगा, यूट्यूब के हैं, ठीक है, याद रखिएगा। एसी चरनिया देखो ये इंडियन ओरिजिन की हैं, न्यू चीफ टेक्नोलॉजिस्ट बनाए गए इन्हें नासा में। कैग जो हमारे करंट में है जीसी मुर्मू, इन्हें जो है या एज ए सेलेक्ट हुए हैं क्या, एक्सटर्नल ऑडिटर सेलेक्ट हुए हैं या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में, गिरीश चंद्र मुर्मू की बात हो रही है। कैथरीन रसेल जो है यह अमेरिका से हैं, करंट में यूनिसेफ की हेड हैं ये। गीता गोपीनाथ जो है डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर बनी है आईएमएफ की। यहाँ पर देखो जो भी इंटरनेशनल के इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं ना वो देख रहे हैं हम। विश्वनाथ आनंद जो है यह वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए हैं फीडे की, फीडे के याद रख सकते हो, वर्ल्ड चेस फेडरेशन बोल सकते हैं फीडे को हम। उर्जित पटेल जो है वाइस प्रेसिडेंट नए बने हैं एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आगे देखिए डॉक्टर जेरेमी फरार जो है यह डब्ल्यू एच ओ की न्यू चीफ साइंटिस्ट बन गई, किसके जगह पे? एस स्वामीनाथन की जगह पे। एस स्वामीनाथन यानी सौम्या स्वामीनाथन की बात हो रही है। इंद्रमित गिल चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं वर्ल्ड बैंक में। पियरे ओलिवियर गॉरिंचर जो है फ्रांस से हैं, आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट हैं। टी राजा कुमार जो है यह सिंगापुर से बिलोंग करते हैं एंड एफएटीएफ के जो है करंट में प्रेसिडेंट हैं। एफएटीएफ अभी न्यूज में था, रसिया को इन्होंने निलंबित कर दिया है, उस वजह से फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात हो रही है, याद रखिएगा। गिलबर्ट होंगबो टोगो से बिलोंग करते हैं एंड करंट में डायरेक्टर जनरल है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के। जेन्स स्टोल्टेनबर्ग ये सेक्रेटरी जनरल है नाटो के, एक साल के लिए इनका कार्यकाल भी बढ़ाया गया है। जेवियर ओलिवन जो है यह मेटा के न्यू चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं। एंडी जेसी अमेजन के सीईओ हैं। रोबर्टा मेट्सोला जो है यह माल्टा से बिलोंग करती हैं एंड करंट में जो यूरोपियन यूनियन यूनियन पार्लियामेंट है वहाँ के प्रेसिडेंट है रोबर्टा मेट्सोला। फिर देखो कुछ इंडियन एम्बेसडर जो अदर कंट्रीज में नियुक्त किए गए हैं। सुहैल एजाज खान जो है इंडिया के नए एम्बेसडर बने सऊदी अरबिया में। सीबी जॉर्ज जो है जापान में नए एम्बेसडर बने हैं इंडिया के। विक्रम दोरई स्वामी जो है ब्रिटेन में भारत के नए हाई कमिश्नर बनाए गए हैं इन्हें। प्रणय कुमार वर्मा को जो है हाई कमिश्नर नया बना के भेजा गया कहाँ पर? बांग्लादेश में। तरनजीत सिंह संधू को जो है एम्बेसडर बनाया गया यूनाइटेड स्टेट्स में, याद रखिएगा। ये पांचों जो है इंपॉर्टेंट नाम है। फिर यहाँ पर देखो रिवीजन कर लेते हैं, रिवाइज कर रहे हैं हम पीछे की जो चीज़ें हैं। करंट प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू है, पंद्रहवें नंबर की हैं, ओडिशा से बिलोंग करती हैं। वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप धनखड़, चौदहवें नंबर के हैं, राजस्थान से हैं। करंट में हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी, याद रखिएगा। नीति आयोग की बात हो रही है, स्थापना देख लीजिए एक जनवरी 2015। चेयरमैन है नरेंद्र मोदी जी, वाइस चेयरमैन है सुमन बेरी, सीईओ है बी वी आर सुब्रमण्यम। सभी चीज़ें रिवाइज करा दूंगा आपको जो पीछे कराया है। यहाँ पर देखो राज्यसभा की बात हो रही है, अपर हाउस, चेयरमैन है जगदीप धनखड़ जो हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं ना, वही जो होते हैं चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के।
वाइस चेयरमैन है Harivansh Narayan Singh, leader of the opposition है यहाँ पे कोई नहीं है, <laughs> खाली है पद। जो मल्लिकार्जुन खड़गे थे वो क्या बन गए अभी, चेयरमैन बन गए, सॉरी सॉरी प्रेसिडेंट बन गए ना, किसके, कांग्रेस पार्टी के। लीडर ऑफ द हाउस की बात करें तो वह है पीयूष गोयल। सेक्रेटरी जनरल है यहाँ पे प्रमोद चंद्र मोदी, पीसी मोदी, याद रख सकते हो। फिर आगे यहाँ पे लोकसभा की बात हो रही है जिसे हम लोअर हाउस कहते हैं, ओम बिरला यहाँ के स्पीकर हैं। डिप्टी स्पीकर का पद खाली है। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का भी पद खाली है। लीडर ऑफ द हाउस है PM Narendra Modi ji. Secretary general यहाँ पर है उत्पल कुमार सिंह, जो कि संसद टीवी के सीईओ भी बने हैं अभी। फिर यहाँ पर देखो डिफेंस रिलेटेड आर्म्ड फोर्सेस के chief second CDS Anil Chauhan, Indian army के चीफ है मनोज पांडे, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, उनतीसवें नंबर के हैं, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के हैं। इंडियन नेवी चीफ की बात करें तो वो है आर हरि कुमार, पच्चीसवें नंबर के हैं। Chief of army staff Vivek Ram Chaudhari सत्ताईसवें नंबर के हैं ये। फिर यहाँ पर देखो जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है हमारी सीआरपीएफ, इसके डायरेक्टर जनरल हैं एस एल थाउसेन। सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल है शीलवर्धन सिंह। आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल हैं अनीश दयाल सिंह। बाकी यहाँ पे देखो बीएसएफ का एडिशनल चार्ज दिया गया है एस एल थाउसेन को। फिर यहाँ पे एसएसबी का एडिशनल चार्ज दिया गया अनिल दयाल सिंह को। एंड एनएसजी की बात करें नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स की, तो इसके जो डीजी हैं वो हैं एम ए गणपति, याद रख सकते हो। फिर देखो chief justice of India D Y Chandrachud, ये आपको याद हो गया होगा अभी तक। Attorney general of India R Venkataramani sixteenth number के हैं, हिंदी में कहा जाता है भारत का महान्यायवादी। Solicitor general Tushar Mehta. Controller and auditor general की बात करें तो जीसी मुर्मू हैं, याद रखिएगा, चौदहवें नंबर के हैं ये, जिसे हिंदी में कहा जाता है भारत के नियंत्रक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। यह जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इसके बारे में जो है आर्टिकल 148 से लेकर 151 में बात कही गई है कैग के लिए। फिर यहाँ पे देखो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, यह सीजीए है, यह है कैग सीएजी, तो यह है भारती दास सीजीए, सत्ताईसवें नंबर के हैं। यह इसे जो है हिंदी में बोलते हैं महालेखा नियंत्रक। यह जो है नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है एंड कैग जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। भारत के पहले लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष, ये जो है अभी पूछा जाता है एग्जाम में, याद रखिएगा। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमने देख लिया है राजीव कुमार पच्चीसवें नंबर के। इलेक्शन कमिश्नर दो हैं, अनूप चंद्र पांडे और Arun Goyal. Chief information commissioner की बात करते वो हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा, ग्यारहवें नंबर के हैं। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। सीबीडीटी के चेयरमैन है Nitin Gupta. Chairman of airports authority of India के हैं, कौन चेयरमैन है? संजीव कुमार।
आगे देखिए, आरबीआई के गवर्नर की बात हो रही तो हमने पीछे भी देखा है शक्तिकांत दास हैं पच्चीसवें नंबर के। चार डिप्यूटी गवर्नर होते हैं आरबीआई में, वो कौन कौन है? T Ravishankar, M K Jain, Michael Patra और एम राजेश्वर राव। एसबीआई के चेयरमैन है दिनेश कुमार खरा, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट। सेबी के चेयरमैन है माधबी पुरी बुच, जो कि फर्स्ट वीमेन है चेयरपर्सन सेबी की। फिर है यहाँ पे सिडबी का चेयरमैन एस एस रमन है। नाबार्ड के चेयरमैन नए बने हैं साजी के भी, याद रखिएगा। एलआईसी के चेयरमैन है A M R Kumar. F S S I के सीईओ नए बनाए गए हैं गांजी कमला वी राव, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। फिक्की के चेयरमैन है सुब्रकांत पांडा एंड एनएससी के चेयरमैन है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी, याद रखिएगा। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बात हो रही है। फिर अभी नए सेक्रेटरी जनरल बने हैं फिक्की के, इनका नाम है Shailesh Pathak. Chairman of IRDAI Debashish Panda. TRAI के चेयरमैन है DP Vaghela. F T I I की बात हो रही है यहाँ पे film and television institute of India की, वह है शेखर कपूर। यूपीएससी के चेयरमैन है मनोज सिन्हा। एनएचआरसी के चेयरमैन जरूर याद रखिएगा, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात हो रही है, चेयरमैन कौन है? अरुण कुमार मिश्रा। इसके बाद है सीबीआई के director general Subodh Kumar Jaiswal, IB के चीफ है तपन कुमार डेका, रॉ के चीफ है सामंत गोयल। करंट में हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजित डोभाल, यहाँ पर देखिए तस्वीर इनकी। सीईओ है, बात करें रेलवे बोर्ड की तो वह है अनिल कुमार लाहोटी। डायरेक्टर जनरल की बात करें आरपीएफ की तो वह है संजय चंद्र, याद रख सकते हैं। फिर है इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ, दसवें नंबर के हैं। Chairman of DRDO Samir V Kamat. Chairman of BARC, BARC जो है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की बात हो रही है, अजीत कुमार मोहंती यहाँ के चेयरमैन है। फिर बीसीसीआई के प्रेसिडेंट है रोजर बिन्नी, थर्टी सिक्स नंबर के हैं। आईसीसी के प्रेसिडेंट जरूर याद रखिए ग्रेग बार्कले हैं न्यूजीलैंड से। सीईओ है जियोफ एलोडिस, ये कहाँ से हैं? ऑस्ट्रेलिया से हैं, याद रखिएगा। एशियन क्रिकेट काउंसिल की बात करूँ तो प्रेसिडेंट है जय शाह। फीफा के प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेंटिनो। एंड 2022 का फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता है? अर्जेंटीना में, अर्जेंटीना ने जीता है। कहाँ पर आयोजित हुआ था? कतर में। यहाँ पर देखिए इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की बात हो रही है जिसके प्रेसिडेंट है तैयब इकराम, मकाऊ से बिलोंग करते हैं। एंड हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट की बात करें तो वह दिलीप तिर्की, किस राज्य से हैं? ओडिशा से हैं, याद रख लीजिएगा। फिर आपको कुछ चीज़ें रिवाइज करा देता हूँ मैं फटाफट, जो इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। वर्ल्ड बैंक के नए प्रेसिडेंट अजय बंगा, नीति आयोग के नए CEO BVR Subrahmanyam, new vice chief बने आर्मी स्टाफ के Suchindra Kumar, chairman and CEO नए बने हैं रेलवे बोर्ड के अनिल कुमार लाहोटी, एफएसएसएआई के सीईओ बने गांजी कमला वी राव, नाबार्ड के चेयरमैन बने के वी शाजी। पचासवें नंबर के हमारे चीफ जस्टिस कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। नए इलेक्शन कमिश्नर बने अरुण कुमार गोयल। डिप्टी एनएसए की बात करें तो पंकज कुमार सिंह बने हैं। Table tennis federation of India की नई प्रेसिडेंट बनी है मेघना अहलावत, जो कि फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट है इसकी।
फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की पीटी उषा। नए सीईओ बने यूट्यूब के Neil Mohan and new chief technologist बनी है नासा में एसी चरनिया, याद रखिएगा ये इंडियन ओरिजिन के हैं। तो आपको मैंने सब कुछ रिवाइज करा दिया। एक प्रश्न आपसे मैं पूछ रहा हूँ, डेली करंट अफेयर्स अगर आप देखते हैं Indo Pathshala का तो आराम से इस प्रश्न का उत्तर दे देंगे। Who has been appointed as the mentor of RCB team win in कहाँ पर women premier league 2023। Women premier league 2023 में आरसीबी टीम के मेंटर ग्रुप में किसे नियुक्त किया गया है? साइना नेहवाल, मिताली राज, सानिया मिर्जा या फिर पीवी सिंधु? प्रश्न का उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में। पीडीएफ के लिए क्या करेंगे, टेलीग्राम पर जाइए, सर्च करिए Indo Pathshala, उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर बिल्कुल फ्री में आपको पीडीएफ जो है प्रोवाइड कराया जाता है। आज के वीडियो में इतना ही है। Thank you for watching video, thank you so much.